नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका BK Allrounder चैनल पर। दोस्तों, आज के स्वास्थ्य वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं Zenora 200 mg tablet. जी हाँ दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे Zenora 200 mg tablet के बारे में पूरी जानकारी। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे अनुरोध है कि आप हमारे वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें, जिससे कि आने वाले हर नए वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। तो दोस्तों, शुरू करते हैं आज का स्वास्थ्य वीडियो। तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख ही रहे हैं, यह है ofloxacin IP 200 mg tablet Zenora. इसको दोस्तों यदि इसकी कंपनी की बात करें तो इसको medley pharmaceuticals लिमिटेड कंपनी बनाती है और इसका जो एमआरपी होता है वो साठ रुपये पर दस टेबलेट का होता है और इसका जो साल्ट होता है वो ofloxacin IP 200 mg होता है। 200 mg ofloxacin हर टेबलेट में होता है। तो दोस्तों जान लेते हैं कि इस टेबलेट का इस्तेमाल किन किन समस्याओं में आप कर सकते हैं। तो इसके लिए यदि आपको बुखार है, खांसी है, जुकाम है, टॉन्सिल बढ़े हुए हैं या हाइड्रोसील की समस्या हो गई है या पिंडलियों में अंडकोश में चोट लग गई है या टाँके लगे हैं या घाव है या जख्म है या फोड़ा फुंसी है, तो इन सभी समस्याओं में इन इनमें से यदि कोई भी समस्या आपको है तो उसकी दवा के साथ में आप ofloxacin 200 mg tablet Zenora को मिलाकर खा सकते हैं। दोस्तों, ये बहुत ही बढ़िया एंटीबायोटिक टेबलेट होती है। ये कई समस्याओं में काम करती है और बैक्टीरिया के विकास को रोकती है। आपके शरीर में जो भी इन्फेक्शन है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, उसको बढ़ने से रोकती है और बैक्टीरिया को मार के आपको उस समस्या से निजात दिलाती है और आपको उस रोग से रोग मुक्त करती है। दोस्तों, ओफ्लॉक्सासिन साल्ट की मार्केट में कई टेबलेट्स उपलब्ध हैं, जैसे कि जेनफ्लॉक्स है, ओलाइफ है और Zenkind 200 mg है ये, और इसके अलावा भी कई सारी कंपनियों के प्रोडक्ट्स ofloxacin tablet आते हैं 200 mg में और ये बहुत ही बढ़िया काम करती है। बहुत ही बढ़िया कंपनी है medley pharmaceuticals लिमिटेड। तो इसका इस्तेमाल आप यदि आपको बुखार है तो बुखार की दवा के साथ में इसको मिलाकर खा सकते हैं। और इसके अलावा खांसी है, जुकाम है और हाइड्रोसील है या फाइलेरिया की शिकायत है या मलेरिया का बुखार है, ठंड लग के बुखार आता हो और टाँके लगे हों उसके जख्म को सुखाने के लिए यदि आप कोई दवाई खा रहे हैं उसके साथ में आप Zenora टेबलेट को मिलाकर खा सकते हैं, तो आपकी ये सारी समस्याएं बिल्कुल ही समाप्त हो जाएंगी। बस एक चीज़ का ध्यान रखना है दोस्तों कि यदि बुखार है तो बुखार की टेबलेट खा रहे हैं तो उसके साथ में कोई दूसरी एंटीबायोटिक नहीं खानी है।
यदि आप Zenora टेबलेट को खा रहे हैं तो दूसरी एंटीबायोटिक उसके साथ में नहीं खानी है, बुखार की टेबलेट प्लस Zenora टेबलेट। इसी इसी तरह से यदि टॉन्सिल बढ़े हैं या पेट में दर्द हो रहा है या आपको बार बार लेटरिन जाना पड़ रहा है, पेचिश दस्त की शिकायत है, तो इनमें से कोई भी समस्या यदि आपको है तो आप उस समस्या की टेबलेट के साथ में, उस समस्या की दवाई के साथ में बिना कोई दूसरी एंटीबायोटिक लिए Zenora टेबलेट 200 mg को इस्तेमाल कर सकते हैं यदि आप एडल्ट हैं तो। तो आपको इसकी खुराक के बारे में बताना चाहेंगे तो इसकी खुराक जो है 200 mg tablet, मतलब एक टेबलेट सुबह एक टेबलेट शाम को खानी है यदि आप 18 साल से ऊपर के हैं या 18 साल के हैं तो। और जो 18 साल से नीचे के हैं उनको आधी टेबलेट या उससे भी कम टेबलेट दिन में दो बार सुबह और शाम, समस्या जो भी उनको हो, बताई गई समस्याओं में से दिन में से कोई भी समस्या उनको है तो उस समस्या की दवा उसके साथ में Zenora 200 mg tablet आधी या उससे भी कम, वो उम्र और डॉक्टर के परामर्श और डॉक्टर के निर्देश के अनुसार ही इस्तेमाल करना है। और जो लोग 18 साल से ऊपर के हैं या 18 साल के हैं उनको भी इस टेबलेट का इस्तेमाल किसी भी समस्या में करें, वो डॉक्टर के दिशा निर्देश और डॉक्टर के परामर्श के अनुसार ही करना चाहिए। घर पर अपनी मर्जी से किसी भी टेबलेट या किसी भी दवाई का इस्तेमाल करना आपके लिए नुकसानदायक हो सकता है। दोस्तों बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो इसके साइड इफ़ेक्ट में जो है आपको उलझन हो सकती है, गर्मी लग सकती है, आपकी स्किन पर दाने निकल सकते हैं, आपके स्किन पर जलन हो सकती है। तो इसलिए इसका इस्तेमाल डॉक्टर की देख देख रेख में और डॉक्टर के परामर्श के अनुसार ही करें। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आज जो मैंने आपको Zenora 200 mg ofloxacin tablet के बारे में जानकारी दी है जो कि मेडले कंपनी की है, तो ये जानकारी आपको अच्छे से समझ में आई होगी और आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो आपसे फिर एक बार अनुरोध है कि आप हमारे वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें, जिससे कि आपको हर दवाई के आने वाले नए वीडियो की जानकारी सबसे पहले मिल सके। तो दोस्तों मिलेंगे फिर किसी दिन नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। आज के वीडियो में बस इतना ही। तब तक आप अपना ख्याल रखिए, आप चुस्त, तंदुरुस्त और स्वस्थ रहें, आपका परिवार स्वस्थ रहे और यही मेरी ईश्वर से कामना है। मिलेंगे फिर किसी दिन नए स्वस्थ वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें, मस्त रहें, स्वस्थ रहें। जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम, वंदे मातरम।